सोईब अक्तरने की हिट मैन की तारी बोले रोहिश शर्मा दुनिया के सर्वसिस्ट ओपनर बैट्समैन एक दप सीए विस्वकप दो हजार तेई समाप्त हो चुका है भारते करके टीम ने इस टूनमेंट में बेहत शानदार प्रदर्सन किया है टीम ने सभी 10 मुकाबले में जीत दर्च करते हुए फाइनल तक पहुची थी लेकिन फाइनल मुकाबले में और श्टेलिया ने भारते टीम को मात दे कर विस्वकप का खिताब अपने नाम कर लिया विस्वकप में भारते टीम के लिए सबसे जादा रन विराट कोली और रोहिश शर्मा ने बनाए थे इसके अलावा विराट और रोहिश पूरे विस्वकप में सबसे जादा रन बनाने वाले टॉप टू बल्लिवाद रहे वहीं अब पाकिस्तान क्रिकेट टीम की पूर्वित तेज गैंदवास सोईव अक्तर रोहिश शर्मा की जम कर तारीफ की है ऐसे में अब यह सवाल उठ रहे हैं कि क्या रोहिश शर्मा और विराट कोली को बेस्ट इंडीज और अमेरिका की मेजवानी में होने वाले टी-20 विस्व कब 2024 में खेलना चाहिए या फिर नहीं इस सवाल का जवाब देते हुए पाकिस्तान के पूर्व तेज गैंदवास सोईव अक्तर ने एक समाचार एजेंसी के एक कारिकरम में कहा क्या आपके पास रोहिश शर्मा से बड़ा कोई और ओपनर वलिवास है क्या इस समय पूरी दुनिया में रोहिश शर्मा से बड़ा कि स्ट्राइक रेट पर रन बना सकता है तो सोच ये वो टी-20 में क्या हाल करेगा तो आप उसे टी-20 विस्व कप कैसे नहीं खिलाओगे बता दें किस कारिकरम में शोयव अक्तर से पूचा गया कि अगर हार्दिक पांडिया को भारते टी-20 टीम का कप्तान बनाया जाता है तो क्या रोहिश शर्मा और विराट कोली उनकी कप्तानी में खेलेंगे इस सवाल के जबाब में शोयव अक्तर ने कहा है कि देखिए महेंदर सिंग धौनी कप्तान बने उनकी कप्तानी में सचिन तेंदुलकर खेले और धौनी ने सचिन का सम्मान किया इसके धौनी ने धौनी का सम्मान किया अब विराट कोली और रोहिश शर्मा की कप्तानी में खेले और रोहिट ने विराट का सम्मान किया इसलिए अगर हार्दिक पांडिया कप्तान बनाये जाते हैं तो अब ये उनका टाइम है कि वो भी अपने सीनियर खिलाडी रोहिट और विराट क पूली का सम्मान करें क्यूंकि उन्हीं डोनों सीनिर खिलाडी की कारण आज हर्दिक पांड या आज वहां तक पहुंचने में सफल हुए हैं आपका इस बारे में क्या कहना है हमें कॉमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब न मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में